Okay, so CM1 Actuarial Mathematics, तो बहुत लोगों का ये फर्स्ट पेपर होता है, राइट? CM1 Actuarial Mathematics बहुत लोगों का ये सेकंड पेपर होगा। And we are blessed that we are starting this course, uh, थोड़ा पहले, like now is the month of August, it is August second week and our examinations, जैसे कि मैं आप लोग को बता देना चाहता हूं, अगर कोई IAI Indian Institute of Actuaries से अगर कोई, uh, करना चाहता है तो उनका एग्जाम होगा मार्च में, ठीक है। एंड अगर कोई IFoA Institute and Faculty of Actuary से करना चाहता है तो उनका एग्जाम होगा अप्रैल में, ठीक है। Sir, what is the duration of the course? The, the duration of the course will be 250 hours. Okay, the duration of the course will be 250 hours, and like this is a 100% live batch as you all know. Okay, so first of all we'll get to know कि हम लोग को इसमें पढ़ना क्या है and क्या क्या है, कैसे एग्जाम्स होता है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले बात करूं अगर मैं CM1 की, तो इसमें आपके दो एग्जामिनेशंस होंगे, एक है आपका पेपर ए और एक है आपका पेपर बी, ठीक है। तो पेपर ए जो है वो आपका 100 मार्क्स का होता है एंड पेपर बी भी आपका 100 मार्क्स का होता है, ठीक है। तो अगर मान लो पास कैसे होंगे सर, आप मेरे को ये बता दीजिए, बिकॉज हम तो सिर्फ पास होने के लिए कोचिंग लेता है, मेरा मेन ऑब्जेक्टिव लर्निंग नहीं है, मेरा मेन ऑब्जेक्टिव पास होना है। पास कैसे होंगे आप ये बताइए। तो पास होने के लिए आपको देखना पड़ेगा कि वेटेज कैसा है। तो paper A consist of 70% weightage and paper B consist of 30% weightage, और एक वेटेड एवरेज स्कोर निकलता है। फॉर एग्जांपल पेपर ए में आपने स्कोर किया है 80 एंड पेपर बी में आपने स्कोर किया है 70, तो आपका एक एवरेज स्कोर कैसे निकलेगा देखो, 80 into 0.7 plus 70 into 0.3, तो इससे आपका एक वेटेड एवरेज स्कोर निकलेगा। कितना आता है बताइए, कितना आता है सब लोग बताइए। Eight seven fifty six plus twenty one, so the score is 77, ठीक है। तो ये, ये आपका स्कोर आएगा। इससे बच्चे बहुत ही गंदे गंदे कंक्लूजन्स ड्रॉ कर लेते हैं, जैसे कि पहला कंक्लूजन, अच्छा पेपर बी का 30% है, मतलब पेपर बी को तो लास्ट में पढ़ेंगे, फेल हो जाओगे। पेपर बी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज जॉब में जाने के बाद में ना बही खाता नहीं होता है, उस समय Excel पर ही काम करना पड़ता है। एंड इंटरव्यू में जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो भी आपसे Excel के लिए ही पूछे जाएंगे, पेपर ए से भी पूछते हैं, but yes paper B is very important. Paper B के बिना आप पास नहीं हो सकते CM1, नीचे आप लोग दिमाग में रखिएगा। सर पेपर बी होता क्या है? पेपर बी आपका होता है Excel based examination. Excel based examination होगा आपका पेपर बी, जिसमें आपसे आपको जो पूरा पेपर है वो एमएस Excel पे करना पड़ेगा, जिसका आपको पूरा ट्रेनिंग किया जाएगा। सर हम ना अभी जस्ट क्लास 12 पास किए, मेरे को तो कंप्यूटर छूना भी नहीं आता है, मैं Excel कर पाऊंगा? यस, कोई, कोई बड़ा चीज नहीं है। Excel इज जस्ट मतलब एकदम इजी लगेगा आपको पूरा course. That is why we are taking the time and we are starting now. Okay, please घबराइएगा मत, एकदम आराम से, चाहे वो पेपर ए हो चाहे वो पेपर बी हो। And some of you might be aware that due to online examinations, चाहे वो IAI का हो चाहे वो IFoA का हो, आपका जो पेपर ए है, पहले पेपर ए रिटर्न होता था, मतलब आपको examination सेंटर्स में जाके एग्जाम देने पड़ते थे, लेकिन अब आपके घर से आपको एग्जाम देना है। सर घर से, गंदे गंदी ख्याल मन में मत लाओ, ठीक है, because the examination is very strict and अगर हल्का सा भी पकड़ लिया ना तो 2 साल 3 साल पता नहीं कितने साल के लिए बैन लगा देगा, ठीक है। तो प्लीज घर से हो चाहे सेंटर से हो, अपने को कोई फर्क नहीं पड़ता है, because we will be doing 100% preparation for our examination. Okay, so paper A जो है वो आपका एमएस वर्ड पे होगा, एमएस वर्ड पे होगा। एमएस वर्ड का मतलब क्या है? एमएस वर्ड का मतलब क्या है? जैसे जो भी सारे इक्वेशंस वगैरह है उसका भी आपको ट्रेनिंग पूरा कंप्लीट दिया जाएगा। तो अभी फिलहाल के लिए हम लोग पेन और पेपर में ही करेंगे, and in due course of time, जैसे ही टाइम बीतेगा, एक महीने डेढ़ महीने में हम लोग आपको एमएस वर्ड की भी ट्रेनिंग करवाना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। सबको समझ में आया, ठीक है, कि कैसे क्या examination होता है, कैसे। अच्छा, अब ये जो वेटेड एवरेज स्कोर निकला, अब वो लोग एक कट ऑफ स्कोर निकालते हैं, फॉर एग्जाम्पल 58, अगर आपका 58 के ऊपर में है तो आप पास हो, अगर आपका 58 के नीचे है तो आप फेल हो, ठीक है। तो हमेशा ये चीज दिमाग में रखना कि दोनों पे, जैसे देखो, अब मैं आप लोग को एक और चीज बताना चाहता हूं, जैसे स्टूडेंट मेंटालिटी को मैं बहुत अच्छे तरीके से समझने का ट्राई करता हूं। जैसे मैं अगर आपके जगह में होता ना तो मैं ये समझता इसमें 70% एफर्ट लगाना है, इसमें तो 30% एफर्ट लगाना है। नहीं नहीं, दोनों में इक्वल एफर्ट लगाना है, दोनों में इक्वल एफर्ट लगाना है। अगर कोई बच्चा ये सोच, Excel के जो क्वेश्चंस आते हैं that is quite difficult, okay. And जैसे मैं आपको बताता हूं, मैं पेपर ए पढ़ाता हूं, शिवांगी मैम पेपर बी पढ़ाती हैं, तो अगर मान लो पेपर ए का बात करें हम लोग, तो पेपर ए में ना मेरे पास में लास्ट 30-35 साल का कंटेंट है। कंटेंट मतलब समझते हो, क्वेश्चंस है कि कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्या क्या चेंजेस हुआ है, किस टाइप के पैटर्न है वगैरह, मेरे को सब कुछ पता है। लेकिन पेपर बी में ऐसा नहीं है। 2019 में ही ये इंट्रोड्यूस हुआ है, ठीक है। तो, तो सिर्फ ढाई तीन साल ही हुआ है इसको इंट्रोड्यूस हुए। तो रिसोर्स कम है, रिसोर्स लिमिटेड है, बट हम लोग बहुत सारा प्रैक्टिस करेंगे। बट पेपर बी को डे वन से ही अपना स्ट्रॉन्ग पॉइंट बना के रखना है। पेपर बी को अगर CM1 का Excel आप लोग को अच्छे से समझ में आएगा तो आप लोग CM2 का Excel को भी कर पाओगे, because CM1 and CM2 दोनों में Excel है। अगर आपका शुरू से ही Excel स्ट्रॉन्ग पॉइंट बन जाएगा, अगर आपका, अगर आपका शुरू से ही Excel स्ट्रॉन्ग पॉइंट बन जाएगा तो पता है क्या होगा, एक आगे जाके ना पेपर है CP2 बोल के, आपको उसमें भी उतना डिफिकल्टी नहीं होगा। No one should switch on the mic, सब लोग का माइक ऑफ रहना चाहिए। Okay, all of you should switch on the cameras and आप लोग सबके माइक ऑफ रहने चाहिए, ठीक है। Keep yourself muted, don't become, क्या नाम था उसका, अ, श्रुति ना, पता नहीं क्या नाम था, ठीक है। सो यस, ओके, तो यस, ओके, <clears throat> तो ये आपका पेपर पैटर्न है। सर पढ़ना कितना पड़ेगा ये बताइए। देखो बहुत लोग का ये स्टार्टिंग पेपर है, I know that, ठीक है, या फिर हो सकता है किसी का ये सेकंड पेपर भी हो। The most important thing is patience. There are 13 papers in total, ठीक है, there are 13 papers in total. सबसे तेज भागने वाला इस, इस, इस रेस में नहीं जीत सकता है, कभी नहीं जीत सकता है कि मान लो आप लोग दो दो तीन तीन पेपर दे दिए और आपका फटाफट फटाफट कोर्स खत्म होगा, हो ही नहीं सकता है, हो ही नहीं सकता है, because there are lot of stages that you need to go through. अभी आप लोग मान लीजिए जस्ट क्लास 12 पास किए हैं या फिर आप लोग फर्स्ट ईयर में हैं, अभी आप लोग इस कोर्स को स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, you need to give 13 papers in which there are 8 standard papers and 5 उतने डिफिकल्ट नहीं है, हाँ पढ़ने से आपका पेपर वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि रेगुलर स्टडी। जैसे मान लो 11-12 में क्या था, आप लोग को मैथ्स रेगुलर पढ़ना पड़ता था, यहां पर भी आपको रेगुलर पढ़ाई करना पड़ेगा। यहां पर भी आपको डेली बेसिस में 2 से 3 घंटे तो पढ़ने ही पड़ेंगे, तब जाके आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपका एक बहुत अच्छा अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगा, आपका एक बहुत अच्छा लर्निंग डेवलप होगा एंड आप बहुत अच्छे तरीके से एग्जाम में कर पाओगे, ठीक है। तो this is very important to be patient and study regularly, ठीक है। अब हम लोग आएंगे कि सर CM1 में है क्या क्या चीज, हम लोग को ये चीज देखना है। ओके, तो CM1 में क्या क्या चीज है, अभी पहले हम लोग वो चीज समझेंगे। CM1 एक ऐसा पेपर है जो दो पेपर्स के मिक्सचर से बना हुआ है, ठीक है। पहला है आपका CT1 which is financial mathematics and दूसरा है आपका CT5 which is life insurance contingencies का पेपर, ठीक है। तो जो पहला वाला पार्ट है ना, that deals with certain cash flows, सर्टेन, सर्टेन कैश फ्लोज का मतलब क्या होता है? सर्टेन कैश फ्लोज का मतलब क्या होता है? मान लो मैं आपको ये बोलता हूं कि मैं आपको एक साल के बाद में दस हजार रुपए दूंगा, तो ये मान के चलिए कि मैं आपको दूंगा, उसमें कोई प्रोबेबिलिटी नहीं है कि हो सकता है नहीं दूं, हो सकता है मैं दूं, वैसा कुछ बात नहीं है। बोल दिया एक साल के बाद में दस हजार रुपया मिलेगा, दो साल के बाद में पांच हजार मिलेगा, मतलब मिलेगा। तो ये वाला जो पार्ट है it deals with certain cash flows, ठीक है। CT5 वाला जो पार्ट है, जो लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के बारे में बेसिकली पूरा अंडरस्टैंडिंग हम लोग को देता है, उसमें क्या होता था? Uncertain cash flows. For example, आपने इंश्योरेंस के बारे में तो सुना ही होगा। एक ऐसा इंश्योरेंस मैं लेता हूं कि जब तक मैं जिंदा रहूंगा मैं इंश्योरेंस कंपनी को प्रीमियम्स दूंगा, एंड जिस दिन मैं मर गया इंश्योरेंस मैं नहीं मतलब कोई और, जिस दिन मैं मर गया उस दिन इंश्योरेंस कंपनी उसी के घर वाले को पैसा देगी। This is the normal insurance policy. सब लोग अग्री करते हैं इस चीज को लेके? यस और नो? Show me thumbs up जो लोग को समझ में आ रहा है, ठीक है, तो समझना। तो एक ऐसा कंपनी का कैश फ्लोज को मेरे को मॉडल करना है, मॉडल मतलब उसको प्रेडिक्ट करना है जिसके ना इनफ्लो सर्टेन है, जब तक मैं जिंदा रहूंगा मतलब कोई और, जब तक मैं जिंदा रहूंगा मतलब जब तक कोई और जिंदा रहेगा तब तक वो इंश्योरेंस कंपनी को प्रीमियम्स देगा। तो क्या इंश्योरेंस कंपनी को पता है कि इसको कितना प्रीमियम्स मिलेगा? यस और नो? कमेंट बॉक्स में बताएंगे, कमेंट बॉक्स में बताएंगे। क्या इंश्योरेंस कंपनी को पता है उसको कितना प्रीमियम्स मिलने वाला है? नहीं। The answer is no, ठीक है। जब कोई आदमी मरेगा तब इंश्योरेंस कंपनी को पैसा वापस देना है, तो क्या उसको पता है कि उसका आउटफ्लो कब होने वाला है? So that is where the concept of uncertain cash flows, ठीक है, पता नहीं है कि पेमेंट का टाइमिंग क्या होगा, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग इसीलिए बोलते हैं CM1 में हम लोग को क्या-क्या चीज पढ़ना है। बैंकिंग, जो कि तुम्हारा पूरा फर्स्ट पार्ट है, like we will deal a lot of interest rates, ठीक है। आपने लाइक कक्षा 6 या फिर 7 में पढ़ा होगा सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट। आज वहीं से शुरुआत करेंगे, आज वहीं से शुरुआत करेंगे और पता नहीं कितने हाई लेवल तक जाएंगे अपने, ठीक है। So first of all day 1 पे ही बहुत सारी चीजें क्लियर कर देना चाहता हूं। आप एक ऐसे कोर्स में एंटर कर रहे हो जिसमें देयर आर 13 पेपर्स, ठीक है। I am teaching, मैं भी कुछ कुछ पेपर्स में फेल हुआ हूं, ठीक है, और एक नंबर से भी फेल हुआ हूं, ठीक है। जो लोग ने एस्पिरेंट्स देखा है, संदीप भैया एक नंबर पूरा 6 महीना खा जाता है, ऐसा होता है प्रोफेशनल कोर्स में, ऐसा होता है। ये कोई वो इलेवन ट्वेल्व का एग्जाम नहीं है, ठीक है, जो आप पूरा साल पढ़ रहे थे। प्रोफेशनल एग्जाम्स का नेचर ही ऐसा होता है, ठीक है। बहुत दुख होता है जब वो बोलता है, बोलता है कि ना एक नंबर पूरा साल खा गया, ऐसा होगा आपके साथ में, तो यू शुड बी पेशेंट, ठीक है। आप लोग को पेशेंट रहना पड़ेगा, तभी आप लोग इस कोर्स में आगे बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो ओके, तो just to give you brief idea कि हम लोग क्या क्या चीज के बारे में पढ़ेंगे। जैसे मान लो कभी भी आप अगर बैंक में जाते हो, ठीक है, तो दो तीन आदमी रहते हैं वहां पर, वो लोग आपको बोलेंगे सर आपको क्या करवाना है, आपको फिक्स डिपॉजिट करवाना है, आपको रिकरिंग डिपॉजिट करवाना है। तो बेसिकली बैंक में आप देखते हो जितना भी टाइप का प्रोडक्ट्स फ्लोट होता है उनके अंदर का जो मैथमेटिक्स है ना वो हम लोग इस कोर्स में सीखेंगे। जैसे मान लो कोई भी टाइप का जो प्रोडक्ट का स्ट्रक्चरिंग होता है कि भैया आप मेरे को इतना इतना रुपया दे दो, जैसे रिकरिंग डिपॉजिट के बारे में समझो, जैसे मान लो आप मेरे को इतना इतना रुपया दे दो, आपको तीन साल के बाद बैंक की तरफ से इतना रुपया मिलेगा, या फिर तीन साल के बाद में आपको इतना रुपया चाहिए तो आप कितना रुपया आज से मंथली बैंक को दोगे। बहुत सिंपल चीज है। आप देखोगे बैंक वाला आपको क्या बोलता है, सर आप तीन महीना के लिए अगर पैसा देंगे तो आपको मिलेगा पांच परसेंट, फॉर हाइपोथेटिकली बोल रहा हूं, आप एक साल के लिए पैसा देंगे तो आपको मिलेगा फाइव पॉइंट फाइव परसेंट, आप दो साल के लिए पैसा देंगे तो आपको मिलेगा five point seven five percent and so on. इसको बोलते हैं टर्म स्ट्रक्चर। मतलब आप जितना ज्यादा टाइम के लिए पैसा बैंक को दोगे बैंक आपको उतना ज्यादा रेट देगा। अगर आप एक सीनियर सिटीजन हो तो बैंक आपको ज्यादा ब्याज देगा। तो ये सब क्यों होता है, ये सब भी हम लोग सीखेंगे। मान लो कल को तुम एक बिग शॉट आदमी बन जाते हो, तुम्हारे पास में दो सौ करोड़ रुपए आ जाता है, तुमको प्रॉफिटेबल इन्वेस्टमेंट्स करने हैं, तो तुम कौन सा इन्वेस्टमेंट को चूज करोगे? That is project appraisal. तुमको घर लेना है, तुमको घर लेना है तो तुमको बैंक के पास जाना पड़ेगा, क्योंकि एक बार में इतना रुपया किसी के पास में भी नहीं होता है। कभी भी मान लो अगर हम लोग कोई कैपिटल एसेट खरीदते हैं, मान लो घर खरीद रहे हैं या फिर कोई गाड़ी वगैरह खरीद रहे हैं, ठीक है, तो सब लोग लोन का सहारा लेते ही लेते हैं, ठीक है। तो मान लो लोन, जैसे मान लो बैंक किस तरीके से कमाता है, हम लोग को ये भी चीज सीखना पड़ेगा। तो बेसिकली लोन का पूरा स्ट्रक्चरिंग कि इतना परसेंट ब्याज है, ठीक है। आज जैसे मान लो तुम लोग को, मान लो मैं ये बोलूंगा कि तुम्हारा एक लोन, घर में पूछना, जो लोग अभी मान लो घर होगा, जो लोग अभी जस्ट नया घर लिए हैं या फिर मान लो दो तीन साल पहले लिया, पापा से पूछना, अभी तुम लोग कुछ बोल नहीं पाते होगे घर के डिसीजन मेकिंग में। जब पापा बोलते ना ये बैंक का इतना परसेंट ब्याज है सालाना, ये लोन ले कि वो लोन ले, कम रेट ले कि ज्यादा रेट ले, टाइम ज्यादा बढ़ाए, अभी तुम लोग को बच्चा समझते हैं सब लोग। लेकिन आज से ठीक एक महीना के बाद में तुम बोलोगे नहीं पापा ये वाला नहीं, हम लोग ये वाला लोन लेंगे, क्योंकि इसमें क्या है ना अपने को इंटरेस्ट बचेगा। मैंने इस तरीके से तुम लोग गाइड कर पाओगे। तो that is the concept of loan schedules, ठीक है। पैसा एक बार में देने को बोलते हैं लमसम, बार बार देने को बोलते हैं एनविटी, ठीक है। आज जैसे मान लो आईटीसी कंपनी को पैसा का दरकार है, पैसे के दरकार सब कंपनीज को होता है। आज के दिन पे इतना दिन पर दिन आईपीओ निकल रहा है, इनिशियल पब्लिक ऑफर। पूछना अपने घर में सबका डीमैट अकाउंट होगा और पापा सबके अकाउंट से आईपीओ के लिए अप्लाई कर रहे होंगे कि हाँ भाई एक आईपीओ तो मेरा फंस जाए।
तो मान लो आईटीसी कंपनी को पैसा का दरकार है, तो या तो वो इक्विटी के थ्रू रेस कर सकता है या फिर वो डेट के थ्रू रेस कर सकता है। डेट के थ्रू रेस करने का मतलब क्या, पैसा लोन में ले रहा है, ठीक है। एक ऐसा सर्टिफिकेट जो कि प्रूफ की तरह आईटीसी देगा जो उसको पैसा दिया है, उसको बोलते हैं bond. Bond is a kind of loan agreement. अरे भाई आज मैंने तुमको पैसा दिया तो क्या प्रूफ है मैंने तुमको पैसा दिया है, ठीक है। तो कंपनी सर्टिफिकेट इश्यू करती है, उसको बोलते हैं बॉन्ड, जिसमें सब कुछ लिखा रहता है कि मैंने आईटीसी कंपनी को इतना तारीख को इतना रुपया दिया है, आईटीसी कंपनी मेरे को इतना ब्याज देगा और मेरा पैसा मेरे को इतना टाइम के बाद वापस देगा। Something sort of that. All the details are mentioned in the bond. Okay, and talking about the contingencies वाला पार्ट, तो कंटिजेंसीज वाला जो पार्ट है उसमें हम लोग स्टार्ट करेंगे इंसान का जीने और मरने का प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए। सर इस चीज का आपने तीस हजार रुपया लिया है, हाँ, अब क्या करें, काम है। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे इंसान का जीने और इंसान का मरने का प्रोबेबिलिटी निकालने से, एंड हम लोग बहुत हाई लेवल में जाएंगे। सबसे पहले जीने मरने का प्रोबेबिलिटी निकालेंगे, उस समय हम लोग, उसके बाद में हम लोग छोटा मोटा फंक्शंस निकालेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे मेरे को तो पता नहीं है ना कि मैं कितना प्रीमियम्स पे करूंगा, तो एक एक्सपेक्टेड चीज निकलता है जो हम लोग आगे जाके सीखेंगे। एक एक्सपेक्टेड निकलेगा कि भैया एक्सपेक्टेड है कि सारा चीज बेसिकली एक्सपेक्टेशन पे ही तो होता है। आज जैसे मैं तुम लोग को छोटा सा एग्जांपल देता हूं, ठीक है। मेरा मान लो बहुत सारे लोग मेरे को फीस पार्ट्स में देते हैं, ठीक है। तो मान लो मेरा किसी किसी से पंद्रह हजार रुपया बाकी है, किसी से दस हजार रुपया बाकी है, तो ऐसे करके मेरे पास में दो सौ लोग का, दो सौ स्टूडेंट्स लोग का पैसा बाकी है। तो ऐसा क्या जरूरी है कि सारे के सारे मेरे को दे ही देंगे? नहीं। मान लो इसका टोटल आता है पंद्रह लाख रुपया, ठीक है, फिफ्टीन लाख आता है। तो मेरा एक एक्सपेक्टेशन होगा ना कि भैया इस महीने मेरे को इतना रुपया मिल जाएगा। तो वैसे इंश्योरेंस कंपनी का भी होता है, वो, वो एक एक्सपेक्टेड लाइफ निकालता है। फॉर एग्जाम्पल आज मैं चौबीस साल का हूं, मैं आज अगर एक इंश्योरेंस पॉलिसी लेता हूं तो इंश्योरेंस कंपनी मेरा एक एक्सपेक्टेड फ्यूचर लाइफ निकालेगा। बोलेगा यार ये आदमी मेरा हेल्थ कंडीशन को देखेगा कि यार ये आदमी फिट है, ये सुबह जॉगिंग जाता है, ये एडुकेटेड है, ये लोगों को पढ़ाता है, इसका उतना स्ट्रेसफुल जॉब नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली ये कोई स्मोक नहीं करता, ये ड्रिंक नहीं करता, ये हुक्का नहीं लेता है, ठीक है, ये रात में नौ बजे सो जाता है। तो बेसिकली वो पूरा मेडिकल स्क्रीनिंग वगैरह करेगा मेरा, एंड वो मेरा एक एक्सपेक्टेड फ्यूचर लाइफ टाइम निकालेगा। मान लो बोलता है चौबीस साल का आदमी है, मिनिमम चालीस साल तो और जिएगा ही जिएगा। तो यहां पर प्रोबेबिलिटी का रोल आता है कि मैं कितने साल और जीऊंगा ही जीऊंगा, मतलब मैं उतना प्रीमियम पे करूंगा और उसके हिसाब से मेरे पॉलिसी का सारा चीज निकल के आता है कि आपको इतना रुपया प्रीमियम पे करना पड़ेगा सर। आप देखिए आपके टीवी में डेली बेसिस में ऐड आता है, अगर इन्होंने चार सौ रुपया प्रति, प्रति महीने में एक टर्म लाइफ इंश्योरेंस लिया होता तो इनके जाने के बाद इनके फैमिली को कोई प्रॉब्लम नहीं होता। आज के दिन पे the government is promoting insurance because Covid में there was mass loss and a lot. Even I have taken my life insurance just last year. Okay, so basically awareness बहुत फैल रहा है इंश्योरेंस इंडस्ट्री के बारे में, क्योंकि क्या होता है बेसिकली इंश्योरेंस का मैं आप लोग को मीनिंग समझाता हूँ कि इंश्योरेंस लेने से होता क्या है। आज जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, uh, जैसे मान लो माई एज इज 24, ठीक है, मैं 24 साल को, मैं आप लोग एकदम रियलिटी बताता हूँ कि होता क्या है। इंश्योरेंस लेने से ना कैश फ्लो स्टेबल हो जाते हैं। कैश फ्लो स्टेबल का मतलब क्या है, मान लो 24 साल की उम्र में बीमार नहीं पड़ा, 25 में भगवान करे कभी ना बीमार पड़ो, इसी तरीके से आप लोग को पढ़ाते रहूँ, तो मान लो मैं 10 साल तक, 34 साल तक मैं बीमार नहीं पड़ा, ठीक है, तो 35वें साल कोई प्रॉब्लम हुआ एंड मेरा बीमारी में मेरा 20 लाख रुपए का खर्चा लगा, ठीक है। तो इंश्योरेंस से क्या होता है, मान लो मैंने हेल्थ इंश्योरेंस लिया होता और मैं हर साल प्रीमियम पे कर रहा होता, मान लो 15,000 या फिर 15,000 मान लो, ठीक है, मैं हर साल 15,000 का प्रीमियम पे करता, ठीक है, और मैं लाइफ टाइम सोचा कि मैं भाई लाइफ टाइम हेल्थ इंश्योरेंस तो लेके रखूँगा ही, जिसका कवर मान लो तुम्हारा 10 लाख रुपए का है, कि इन केस मान लो मेरे को कोई प्रॉब्लम होता है, हेल्थ इमरजेंसी आता है, तो इंश्योरेंस कंपनी के थ्रू मेरे को आ, 10 लाख रुपए तक का कवरेज मिलेगा। तो इससे हेल्थ इंश्योरेंस लेने से क्या होता है, हर साल वो पॉलिसी काम आए ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन एक साल जब आपको मान लो बहुत कोई बड़ा कोई मेजर इशू हो जाएगा तो उस समय आपको जब कैश फ्लो वहाँ से आएगा तो आपका कैश फ्लो एकदम बिगड़ेगा नहीं। इसी को हम लोग Financial प्लानिंग बोलते हैं, इसीलिए लोग इंश्योरेंस लेते हैं, ठीक है। वरना आज सबका एक साइकोलॉजिकल फैक्टर है, भाई इंश्योरेंस कंपनी क्या बोलता है, बोलता है कि आप एक टर्म लाइफ इंश्योरेंस ले लो, बोलता है कि आप एक टर्म लाइफ इंश्योरेंस ले लो, मतलब आप एक पर्टिकुलर टर्म के अंदर अगर मरते हो तो हम लोग आपको पैसा देंगे। मतलब मान लो मैंने 30 साल का टर्म इंश्योरेंस लिया है, कोई चाहेगा कि 55 के अंदर कोई मरे? जनरली ऐसा देखा जाता है, बहुत कम केसेस में ऐसा होता है कि भाई कोई आदमी 50 के पहले मर गया फिर 55 के पहले मर गया। तो ये सारा प्रोबेबिलिटी का गेम है, वो लोग को सब कुछ पता रहता है, and that is why you need to have a very good understanding of these products, ठीक है, क्योंकि आपके जैसे लोग ही आगे जाके ये सब प्रोडक्ट्स बनाएँगे ताकि इंश्योरेंस कंपनी को प्रॉफिट हो, ठीक है। बेसिकली इंश्योरेंस लेने से आपका एक सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होता है कि आपके दिमाग में टेंशन नहीं रहेगा। आज जैसे मान लो मैंने अपना टर्म इंश्योरेंस लिया है, व्हाट इज द मोटिव कि भाई अगर मान लो कल को मेरे को कुछ हो जाता है तो मेरे फैमिली वालों के पास में कैश फ्लो रहेगा, ठीक है, ये एक ऑब्जेक्टिव है। प्लस आपका कैश फ्लो जो है वो स्टेबल होता है, वो एक और बड़ा ऑब्जेक्टिव है कि मान लो आपको एक संग इतना रुपया जो आपको निकाल के, आज के दिन पे मान लो आपके घर में कोई हेल्थ इमरजेंसी आ जाता है तो आप कभी भी हॉस्पिटल में एडमिट करोगे, वो लोग सबसे पहले आपको क्या बोलेंगे, सर इंश्योरेंस पॉलिसी है। तो बेसिकली आज के दिन पे तो कैशलेस वाला सिस्टम हो गया, मतलब आपको देना भी नहीं पड़ेगा। पहले क्या होता था कि आपको पहले पैसा देना पड़ता था फिर इंश्योरेंस कंपनी से आपको क्लेम मिलता था, लेकिन आज के दिन पे डायरेक्टली हो जाता है वो सब चीज।
ठीक है। सो बेसिकली आपके कैश फ्लो स्टेबल होते हैं, आपका रिस्क कम होता है, ठीक है। आप, आप एकदम मतलब, अ, कि हाँ भाई कोई प्रॉब्लम नहीं, I am having the cover, basically cover बोलते हैं इसको, इंश्योरेंस कवर, ठीक है। बेसिकली कोई भी टाइप का जो रिस्क इवेंट है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए वी टेक इंश्योरेंस। आज आप आईफोन लेके रखें, फॉर एग्जांपल इस क्लास में बहुत लोग के पास में आईफोन है, तो आपका फोन है एक लाख रुपए का, वो लोग आपको दुकान में क्या बोलता है, मैम आप इंश्योरेंस ले लीजिए ना। तो क्या अगर एक साल में अगर आपका फोन पानी के अंदर घुस गया, आग लग गया, खो गया, तो हम लोग आपको नया फोन रिप्लेस करके देंगे। तो वहां पर आपको दिखा नहीं भाई मेरा प्रोडक्ट बहुत महंगा है, रिस्क है, तो मैं इसका एक इंश्योरेंस ले लेती हूँ। फ्लाइट टिकट्स, पेटीएम में आप जाइए, आपका फ्लाइट टिकट मान लीजिए पांच हजार रुपया का है, वो लोग आपको बोलेगा सर आप दो सौ रुपया एक्स्ट्रा दीजिए, दो घंटा पहले तक भी आप अगर कैंसिल करेंगे तो हम आपको पूरा पैसा देंगे। तो बेसिकली कहीं पर भी अगर आपको दिखता है कोई टाइप का रिस्क इवेंट है, आज लोग अपने घर का इंश्योरेंस कराते हैं, ठीक है, आज लोग अपने घर का इंश्योरेंस क्यों कराते हैं, मान लो कोई बहुत बड़ा, आ, आपातकालीन सिचुएशन आ गया, आपका घर डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो वो सबसे प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। तो कहीं भी आपको दिखता है कोई टाइप का रिस्क इवेंट है तो उसके लिए इंश्योरेंस डेवलप हो सकता है, ठीक है। तो that is why we need to understand कि किस तरीके से प्रीमियम चार्ज होते हैं, किस तरीके से ये प्रोबेबिलिटीज निकलती हैं, एंड किस तरीके से हम लोग अपना प्रॉफिट मार्जिन रख सकते हैं ताकि इंश्योरेंस कंपनी का हेल्दी प्रॉफिट्स हो। कोविड में कोई टाइप का बिजनेस नहीं चला, लेकिन इंश्योरेंस कंपनी का बिजनेस बखूबी चला है। आप लोग सोच पा रहे होंगे नॉर्मल इंसान का माइंडसेट क्या बोलता है कि यार कोविड में तो बहुत ज्यादा लोग मरे हैं, तो हिसाब से देखा जाए तो इंश्योरेंस कंपनी का तो दिवालिया निकल जाना चाहिए, क्योंकि इतने सारे लोगों को पेमेंट किए, और और लोग इंश्योरेंस ले रहे हैं, और और लोग इंश्योरेंस ले रहे हैं। समझ में आ रहा है? जो लोग को पहले था कि नहीं यार कुछ नहीं होगा, इंश्योरेंस का कोई यूज नहीं है, और और लोग इंश्योरेंस ले रहे हैं। तो insurance companies have done well, okay. तो ये सब चीज आप लोग को सोचना पड़ेगा। आप लोग घर में पूछिएगा, अभी तो नहीं, हाँ थोड़ा टाइम बाद आप घर का कोई भी डॉक्यूमेंट पढ़ पाओगे, लोन रिलेटेड हो, चाहे पापा के बिजनेस पे आप लोग सजेशंस दे पाओगे, या फिर कोई भी टाइप का इंश्योरेंस पॉलिसी रिलेटेड, इतना आप लोग को मैं अच्छा कर दूंगा ताकि आप लोग को प्रैक्टिकल नॉलेज भी पूरा पूरा उस चीज का रहे, ठीक है। So this was a basic overview that we are going to study in CM1. Like in the second part, like in the contingencies part, uh, what we are going to do is, uh, we are going to start by calculating the probabilities of survival and death. Then we will be calculating how the insurance company keeps reserves. Reserves का मतलब क्या होता है? जैसे फॉर एग्जाम्पल, uh, कितने लोगों का यहाँ पर पॉकेट मनी मिलता है? मेरे को भी अभी तक मेरी मम्मी से पॉकेट मनी ही मिलता है। मान लो मेरी मम्मी मेरे को हफ्ता का हजार रुपए देती, ज्यादा नहीं देती, मेरा खर्चा ज्यादा थोड़ी है, मैं, मैं बहुत साधारण सा आदमी हूँ, मतलब मेरा इतना खर्चा नहीं है, ठीक है। तो हजार रुपए मान लो मेरी मम्मी मेरे को देती है वीक के स्टार्ट में, तो क्या वो पूरा पैसा एक ही दिन में खर्चा कर देंगे क्या? कमेंट बॉक्स में बताओ, येस और नो। पूरा पैसा एक दिन में खर्चा कर देंगे क्या? नहीं। हम लोग क्या करेंगे, उसको डिवाइड बाय सेवन करेंगे, उसको डिवाइड बाय सेवन करेंगे या फिर सिक्स करेंगे, जो भी करेंगे, और उतना ही रुपया खर्चा करेंगे, बाकी सब अपने पास रखेंगे। तो इंश्योरेंस कंपनी के बारे में सोचो, आज तुम लोग जो मेरे को फीस है, तुम लोग को लगता है मेरा फीस महंगा है, कितने लोगों के मन में है कि सर तो बहुत ज्यादा फीस चार्ज करते हैं, ऐसा नहीं है। कुरियर कॉस्ट है, शिवांगी मैम का कॉस्ट है, सेंटर का कॉस्ट है, कोऑर्डिनेटर है, तो इतना सारा खर्चा मेरे पास ज्यादा बचता नहीं है, पंद्रह सौ से दो हजार रुपया ही मेरे पास बचता है, बाकी सब खर्चे हैं। ऐसा देख के लग रहा है इतना इन्फ्लेशन बढ़ गया है, ठीक है, यू नीड टू अंडरस्टैंड। तो अब एक चीज समझना, मान लो रिजर्व का बात करें तो इंश्योरेंस कंपनी को आज मैंने हजार रुपए प्रीमियम दिया, दैट इज फॉर ईयर वन, ठीक है, तो दैट इज फॉर ईयर वन। तो इंश्योरेंस कंपनी को मान लो मैंने हजार रुपए अगर प्रीमियम दिया है, तो उस साल मान लो अगर मैं नहीं मरता हूं फॉर एग्जाम्पल, तो क्या इंश्योरेंस कंपनी हजार रुपए को प्रॉफिट मान के उड़ा दे? No, no, the answer is no. वो इसमें से क्या करेगा, इसका विभाजन करेगा, मतलब ब्रेकडाउन करेगा, इसमें से कुछ थोड़ा बहुत वो क्या करेगा अपने एक्सपेंसेस के लिए रख लेगा एंड बाकी सब वो रिजर्व रखेगा to meet the future contingent event. हो सकता है मैं मरूं टाइम में, हो सकता है मैं टाइम पे नहीं मरूं, तो उसके लिए वो रिजर्व बनाएगा। तो किस तरीके से रिजर्व्स बनते हैं, ठीक है। हो सकता है मैंने अपने पॉलिसी में मेरी वाइफ को भी इंक्लूड कर लिया, मेरी मम्मी को भी इंक्लूड कर लिया, मेरे पापा को भी इंक्लूड कर लिया, मेरे भाई बहन को भी इंक्लूड कर लिया, मेरे बच्चों को भी इंक्लूड कर लिया। तो उस टाइप के फैमिली टाइप का, जैसे मान लो जॉइंट लाइफ, मियाँ बीबी, उस केस में कैसे, अ, पॉलिसीज का, अ, वो होता है, ठीक है। आज जैसे फॉर एग्जांपल, अ, मैं, मैं नहीं, कोई और, कोई और मर सकता है, बीमार हो सकता है, ठीक है, लंगड़ा लूला हो सकता है। मतलब कि फॉर एग्जांपल तुम फैक्ट्री में काम कर रहे थे, अ, ऐसे ठाश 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 ऊपर से लोहा का फैक्ट्री में दिखाता नहीं पिक्चर में, वो गाड़ी में, गाड़ी का अवतार में दिखाता नहीं उसका हाथ कैसे कट जाता है, देखा अवतार, देखा तुम लोग अवतार देखा, उसमें वो गाड़ी का काम कर रहा होता है, उसका हाथ कट जाता है। तो उस टाइप का परमानेंट डिसेबिलिटी हो सकता है। तो एक टाइप का रिस्क फैक्टर नहीं है इंसान का, ठीक है। मान लो तुमको किसी लड़की से प्यार हो गया, गर्लफ्रेंड बना लिया तुम उसको, तो वो भी एक टाइप का रिस्क फैक्टर हो जाता है, या फिर वाइस वर्सा, ठीक है। तो मतलब बोलने का एक टाइप का ये रिस्क फैक्टर नहीं होता है, इंसान को खाली मरने का डर नहीं रहता है, बहुत सारे टाइप का डर रहता है, बहुत सारे टाइप का डर रहता है। तो बेसिकली ऐसा नहीं होता है कि एक बार जब मैं घर से निकल रहा हूं तो आज, अच्छा आज खाली डेथ एक्ट करेगा मेरे पे, अच्छा कल मैं निकल रहा हूं, अच्छा आज खाली परमानेंट डिसेबिलिटी एक्ट करेगा, नहीं, ये सारे के सारे फैक्टर्स एक बार में एक्ट करते हैं। आर यू अंडरस्टैंडिंग? ये सारे जितने भी सारे फैक्टर्स हैं, ये सारे फैक्टर्स एक बार में इंसान पे एक्ट करते हैं। तो how to deal with दो सिचुएशंस। आज जब आप सोचो आप एक इंश्योरेंस पॉलिसी बनाने बैठे हो, तो ऐसा भी तो कोई इसमें क्लॉज हम लोग डाल सकते हैं ना, भैया आप मरोगे तो आपको इतना रुपए देंगे और अगर आप बीमार होगे तो आपको इतना रुपए देंगे, something sort of that. Okay, आज जैसे मैंने जो पॉलिसी लिया है उसमें अगर मान लो मेरा नॉर्मल डेथ होता है तो पचास लाख का सम इंश्योर्ड है, ठीक है। अगर मान लो मेरे को क्रिटिकली इल, क्रिटिकली इल हो जाता हूं, ठीक है, तेरे नाम टाइप्स, तेरे नाम देखा है ना तुम लोग, सलमान खान वाला मूवीज देखा करो तो तुम लोग समझ में आएगा, तेरे नाम टाइप्स हो गया तो क्रिटिकली इल हो गया, या फिर मान लो एक्सीडेंट हो गया, तो वो सब में cover is double, cover is double मतलब दो गुना, मतलब पचास लाख के बदले मेरे को एक करोड़ रुपए मिलेगा। And now it is up to you whether you want to take that extra thing और नॉट। जैसे मैंने लिया है, बट मेरे को लेने के बाद में लगा कि यार नहीं लेते तो ही ठीक रहता, कोई अपने बारे में उतना गंदा क्यों सोचेगा। Are you, are you understanding the point? तो होता है, बहुत लोग लेते भी हैं। That is how the policy is devised कि इंश्योरेंस कंपनी का ही हमेशा प्रॉफिट हो, ठीक है। तो ये चीज हमेशा दिमाग में रखना। तो ये भी है। ओके, सो बेसिकली आ, ये एक पॉइंट हुआ। उसके बाद में मान लो हम लोग देखेंगे कि यार अगर मान लो मैं हजार रुपये प्रीमियम चार्ज करता हूं तो मेरा एक्सपेक्टेड प्रॉफिट कितना होगा, अगर मान लो मैं बारह सौ चार्ज करता हूं तो मेरा एक्सपेक्टेड प्रॉफिट कितना होगा। तो इस तरीके से मैं क्या कर रहा हूं, प्रॉफिट टेस्टिंग कर रहा हूं कि भाई मेरे को इतना प्रॉफिट चाहिए तो कितना प्रीमियम मैं चार्ज करूं, या फिर अगर मैं इतना प्रीमियम चार्ज करता हूं तो सारे खर्चे, सारा क्लेम वगैरह बात देने के बाद में आ, मेरे को कितना प्रॉफिट लास्ट में बचेगा। Now the most important thing, अब तुम लोग बड़े हो गए, अब तुम लोग बड़े हो गए, तुम लोग इसी को समझ सकते हो। For example the most important thing is the thing is the interest rate. Interest rate मतलब समझते हो, इंटरेस्ट मतलब ब्याज का रेट। मान लो, मान लो फॉर एग्जांपल मैं तुम लोग को बता रहा हूं, ठीक है, Uh, मैंने म्यूचुअल फंड समझते हो, म्यूचुअल फंड समझते हो, म्यूचुअल फंड मतलब क्या होता है? म्यूचुअल फंड मतलब होता है uh, जैसे एच डी एफ सी का म्यूचुअल फंड फॉर एग्जांपल, तो उसमें क्या होता है, बहुत सारे स्टॉक्स रहते हैं, कंपनी बोलती है आप पैसा लगाइए, जैसे आप उसमें कितना भी रुपए लगा सकते हो, पांच सौ, हजार, पंद्रह सौ, दो हजार, आपके हैसियत के हिसाब से आप रुपए लगा सकते हो, एंड आप हर महीना उसमें थोड़ा थोड़ा करके पैसा डाल सकते हो, ठीक है। और आपको मार्केट में आपके बिहाफ में कंपनी पैसा लगाएगी, कंपनी आपसे थोड़ा बहुत उसके लिए कमीशन वगैरह चार्ज करेगी, एंड आपका जो भी मार्केट का ग्रोथ होगा वो कंपनी आपको पैसा के रूप में वापस देगी। This is a basic structure, okay. तो जैसे मान लो इंश्योरेंस कंपनी के बारे में सोचना, उसने सौ रुपया लगाया एक ऐसे जगह में जहां पर उसको लगता था कि उसका एट परसेंट का रिटर्न आएगा, ठीक है। तो इंश्योरेंस कंपनी ने एक्सपेक्टेड इंटरेस्ट रेट क्या सोचा कि भैया मैं जो इन्वेस्टमेंट्स कर रहा हूं मेरे एट परसेंट के रिटर्न आएंगे। एक्सपेक्टेड था ये कि उसने सोचा था कि भैया मेरे एट परसेंट के रिटर्न्स आएंगे, लेकिन रिटर्न्स आए छह परसेंट के, तो रिटर्न्स कम आए, रिटर्न्स कम आए। तो उसने मान लो जो प्रीमियम वगैरह सब चार्ज कर रखा था, इसके हिसाब से चार्ज कर रखा था कि भैया मैंने इतना रुपया लिया है सामने वाले से, तो वो मैं अगर इन्वेस्टमेंट करूंगा मेरे को आठ परसेंट का रिटर्न आएगा, तो मेरे को मान लो दस रुपया प्रॉफिट का बचेगा। लेकिन अब तो रिटर्न कम आया है। रिटर्न मतलब समझते हो, तो मैंने कहीं पर पैसा लगाया, वो पैसा मेरे को कितना रुपया जनरेट करके दे रहा है, तो मान लो आठ की जगह छह ही आया, ठीक है, तो आठ की जगह छह ही आया, ठीक है, छह परसेंट आया, तो अब तो प्रॉफिट तुम्हारा नहीं बचेगा उतना, दस रुपए तो प्रॉफिट नहीं होगा, प्रॉफिट कम होगा। समझ में आ रहा है सबको? अगर मान लो आठ परसेंट के जगह में छह परसेंट ही तुम्हारा रिटर्न हुआ तो प्रॉफिट तो कम होगा। तो इंटरेस्ट रेट का एजम्पशन के बारे में सोचना पड़ेगा। तुम किसी आदमी को लिए सोच रहे हो कि भैया ये तो मेरे को चालीस साल जिएगा, चालीस तो प्रीमियम देगा ही देगा, लेकिन वो बीस साल के बाद ही स्वाहा, तो फिर क्या होगा? तो ये सब कितने सारे कंटिजेंसीज है, लेकिन इसको समझने के लिए आप लोग को एक चीज समझना पड़ेगा, इंश्योरेंस बेचने वाले बहुत कम हैं, खरीदने वाले करोड़ों में है, ठीक है। तो ये सारी चीजें एवरेज हो जाती है। एवरेज मतलब समझते हो, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने किसी के बारे में सोचा था भैया ये तो बीस साल जिएगा, ठीक है, हो सकता है कि वो आदमी दस साल जी के मर गया, लेकिन ऐसा भी तो कोई आदमी होगा ना जो तीस साल जिएगा, लिविंग लॉन्गर देन एक्सपेक्टेड।
तो ये सारी चीजें क्या होती है, एवरेज हो जाती है। क्योंकि इंश्योरेंस बेचने वाला क्या है, जैसे एच डी एफ सी लाइफ है, एस बी आई लाइफ है, कोटक लाइफ है, लेकिन खरीदने वाले तो करोड़ों में है। इंश्योरेंस कंपनीज और भी है, बता रहा हूं आपको बस खाली, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या होती है, एवरेज हो जाती है, क्योंकि इंश्योरेंस पॉलिसी लेने वाला एक नहीं है, बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। तो ये सब हम लोग को बेसिकली इस कोर्स में पूरा अच्छे तरीके से सीखना है। This is the background that what you will study, and day one से ही अपना पूरा माइंडसेट को इसी तरीके से रखना कि अगर कोई भी तुमको कुछ भी पूछे, जैसे मान लो यार मेरे को थोड़ा लोन में हेल्प कर दे, जैसे आई रिमेंबर मेरे भैया के एक फ्रेंड है, वो दुबई में रहते हैं, तो he asked me something about his loan and I was really able to answer that well, and I was just a college student and it gave me so much pride कि यार मैं बहुत अच्छा चीज पढ़ रहा हूं। तो डे वन से ही अपना अप्रोच को ऐसा रखना कि यार सर रियल लाइफ में भी कैसे, तो वो क्वेश्चनिंग एटीट्यूड होना चाहिए तुम लोग के अंदर में, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं दस स्टेप के सम करा के चला गया और तुम लोग का ग्रोथ नहीं हुआ, तो that should be the thing, okay. तो ये चीज है। Okay, so this was a brief overview. Now please put the heading, please put the heading time value of money. Okay, time value of money, time value of money. Okay, so this is the first basic chapter, and please don't fill in my inbox with, uh, stupid messages कि सर और क्या पढ़ें। जो भी पढ़ाना होगा आपको क्लास में बता दिया जाएगा कि आपको ये ये चीज पढ़ना है। बहुत सारी मटेरियल्स आपको मिलेंगी and you don't need to, uh, follow any other extra, uh, reference और कोचिंग मटेरियल और किसी और का कि हाँ मेरे को ये भी नॉट रिक्वायर्ड, ठीक है। डे वन से जो करा रहा हूं आप लोग को बस इसको स्ट्रिक्टली एकदम पूरा फॉलो करना है, that's it. Okay, okay, so put the heading time value of money. तो बेसिकली इसको समझने के लिए मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल से स्टार्ट करूंगा, ठीक है। सबसे पहले इंटरेस्ट के बारे में बात करते हैं। इंटरेस्ट, तो इंटरेस्ट क्या होता है? इंटरेस्ट मतलब ब्याज। हम लोग इंटरेस्ट क्यों पे करते हैं? मैं इकोनॉमिक्स भी पढ़ाता हूं, तो मैंने देखा कि जो कैपिटल देता है उसको इंटरेस्ट मिलता है, करेक्ट। एक बिजनेस मान लो मैं चलाना चाहता हूं, जो कैपिटल देगा, जो पैसा पूंजी बेसिकली बोलते हैं, तो जो पूंजी देगा उसको ब्याज मिलेगा, समझ में आता है। हम लोग इंटरेस्ट क्यों पे करेंगे सामने वाले को, इसका लॉजिक है। क्या लॉजिक है? देखो, there is a risk factor. Risk factor का मतलब क्या? आज जैसे मान लो मेरे फ्रेंड ने मेरे को पांच लाख रुपए दे रखा है, तो क्या पता कल को मेरा परिस्थिति बदल जाए, मैं उसका पैसा उसको वापस नहीं करूं, तो वो रिस्क ले रहा है, वो अपना पैसा मेरे को दे रहा है, मतलब वो रिस्क ले रहा है, ठीक है। तो इसीलिए उसको इंटरेस्ट मिलना चाहिए। आज अगर मान लो मेरा फ्रेंड मेरे को पैसा नहीं देता, तो वो कहीं और इन्वेस्ट करता, वो अपना उसको कंजम्पशन के लिए यूज करता। कंजम्पशन हमेशा ऐसा नहीं होता कि आपने उसको उड़ा दिया। कंज्यूम क्या मतलब हो सकता है आपने किसी भी टाइप का सेविंग किया हो, तो वहां से आपको कोई रिटर्न आता, तो उसने क्या किया, अपने कंजम्पशन को डेफर किया है। जैसे मान लो मेरे को अभी मेरे को अपना एक सेंटर लेना है, ठीक है, we are planning to take a very big centre, ठीक है।
तो आज अगर मान लो मेरा पैसा जो मैं अपने आ, सेंटर में लगा सकता था, ठीक है, तो वही पैसा मैंने अपने फ्रेंड को दिया, ठीक है, तो basically I have deferred my current consumption. जो पैसा मैं कहीं इन्वेस्ट कर सकता था वही पैसा मैंने आपको दिया, तो जो मैं इन्वेस्टमेंट करता वो मेरे को कुछ रिटर्न देता, ठीक है, तो मेरे को आपसे भी कुछ चाहिए होगा, समथिंग एक्स्ट्रा, समथिंग एक्स्ट्रा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। तो इंटरेस्ट क्यों पे करते हैं? एक रिस्क फैक्टर है, जहां जहां पैसा है पैसे के साथ में रिस्क का मतलब वहां वहां हमारे जैसे लोगों का दरकार पड़ता है, ठीक है। तो basically there is a risk factor associated with money. Opportunity cost का मतलब क्या होता है? Next best use. आज वो पैसा, जैसे मान लो मैंने किसी को पैसा दिया है, वही पैसा अगर मान लो मैं कहीं लगाता, इन्वेस्ट करता, तो वो मेरे को रिटर्न देता ना, तो इसीलिए अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। पैसा का हमेशा कमी रहेगा, पैसे का हमेशा कमी रहेगा, पैसा कभी भी ज्यादा नहीं हो सकता है। मान लो तुम बहुत रुपए कमा ले, फिर भी तुमको लगेगा यार पैसा तो मेरे पास कमी है, तो पैसे के मल्टीपल यूजेस हैं, तो इसलिए अपॉर्चुनिटी कॉस्ट आएगा, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट बात क्या है, ध्यान से सुनना, ठीक है। जैसे मान लो ये टाइम जीरो है, ये टाइमलाइन है, इसको जब भी मैं ऐसा बनाऊंगा मतलब एक टाइप का टाइमलाइन है। टाइमलाइन का मतलब क्या होता है, मान लो मैंने यहां पर किसी को दस हजार रुपए दिया है, अज्यूम करो कि मैं तुमको यहां पर दस हजार रुपए देता हूं, एंड पांच साल के बाद में तुम मेरे को दस हजार रुपया ही वापस देते हो, ठीक है। एक बात बताना, आ, पुचका खाए हो? पुचका मतलब गोलगप्पे, पानी पूरी, ठीक है। पांच साल पहले अगर तुमने गोलगप्पा खाया होगा तो वो दस का देता होगा करीब मान लो पांच, तो एक बात बताना, क्या वो आज भी दस का पांच ही देगा? ये ये एकदम एकदम इससे अच्छा एग्जाम्पल हो ही नहीं सकता, मतलब सच बता रहा हूं। नो, अर्पित अग्रवाल लिख रहे, ऐसा कहीं पर है क्या? ऐसा कोई इंडिया में कोई जगह, तुम लोग तो पूरे भारतवर्ष से जुड़े हो, ऐसा इंडिया में कोई भी जगह है क्या जहां पर गोलगप्पा वाला बोलता है पहले तो दस का पांच देते थे, आज से दस का छह देंगे? ऐसा होता है कि नहीं? कमाता है। क्यों कमाता है? इन्फ्लेशन की वजह से। तो सोचो तुमने आज किसी को दस हजार रुपया दिया है, ठीक है, तुमने आज किसी को दस हजार रुपया दिया, वो तुमको पांच साल के बाद में दस हजार रुपया ही देगा। तो ये जो दस हजार रुपया देगा पांच साल के बाद में, इसका वैल्यू, वैल्यू मतलब परचेजिंग पावर, तुम इस दस हजार रुपए से कितना रुपए का सामान खरीद पाओगे, ठीक है। मान लो आज तुम दस हजार रुपए से दस हजार रुपए का सामान खरीद पाते हो, ठीक है। मान लो पांच साल के बाद में वो तुमको दस हजार रुपया ही दे रहा है, तो इसका तो वैल्यू उतना नहीं रहेगा ना। Value of money decreases over time. क्यों? क्योंकि चीजें धीरे धीरे करके महंगी होती जा रही है, ठीक है। तो बेसिकली बोलने का मतलब क्या है, you need something extra to compensate for the loss in value of money. करोड़ों का लाइन नहीं है। You need, अभी कुछ लिखना मत, सुनते जाओ, सुनने का पैसा दिया है। You need something extra in order to Compensate for the loss in value of money. मतलब फॉर एग्जांपल एक बात, छोटा सा बात बताता हूं, ठीक है, ऐसे एक छोटा सा बात समझना कि पांच साल पहले, मान लो दस साल पहले, दस साल पहले पापा कमाते थे, आज मैं कमाता हूं, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि ऐसा था कि मतलब पापा बीस हजार रुपए महीने का कमाते थे, पूरा घर एकदम अच्छे से चलता था। मतलब बीस हजार रुपए में जो बंडल ऑफ गुड्स हम लोग उस समय खरीद पाते थे, क्या आज भी मैं बीस हजार रुपए से वही बंडल ऑफ गुड्स खरीद पाऊंगा? The answer is no, ठीक है। I need something extra, ठीक है। मतलब मान लो उस समय का जो बीस हजार रुपए था घर चलाने के लिए, आज मेरे को लाख रुपए लगता है घर चलाने के लिए। तुम लोग ने कॉमन डायलॉग घर में सुना होगा, यार पहले तो हम लोग के टाइम पे तो ऐसा, मम्मी लोग पापा लोग क्या बोलते हैं, हम लोग के टाइम पे तो दस हजार रुपए में घर चल जाता था और सेविंग भी हो जाता था, लेकिन आज तो दो लाख रुपए भी पूरा नहीं पड़ता है। ऐसा डायलॉग सबने घर में सुना होगा। मतलब basically they talking about the loss in value of money. Loss in value of money मतलब आप चीजें कम रुपए के खरीद पाओगे। फॉर एग्जाम्पल यहां पर मान लो आ, आप राइस का दाम समझ लो, राइस, राइस पर किलो यहां पर मान लो है बीस रुपया और यहां पर हो गया तीस रुपया, तो तुम क्या सेम किलोज ऑफ राइस खरीद पाओगे? The answer is no. Okay, तुम कितना का खरीद पाओगे? ज्यादा ना कम, कम राइस खरीद पाओगे। तो you need something extra to compensate for the loss in value of money, that is called interest. तो हो सकता है कि सामने वाला तुमको बोले नहीं यार हमको दो हजार रुपया एक्स्ट्रा देगा, तो ये जो एक्स्ट्रा जो देता है ना इसको बोलते हैं इंटरेस्ट। और ये इंटरेस्ट क्यों पे हो रहा है? Due to the loss in value of money. And loss in value of money मतलब परचेजिंग पावर गिर रहा है, ठीक है। आज से ठीक दस साल पहले तुम पचास हजार रुपया से जो सामान खरीद पाता था, जो बंडल ऑफ गुड्स खरीद पाता था, राशन हो गया, तेल हो गया, घर का रेंट हो गया, सब कुछ, मतलब बेसिकली पचास हजार रुपए में घर चलता था। क्या आज भी उतना रुपया में वही सेम चीज आ जाएगा? The answer is no. You need some extra money, ठीक है। उस समय का पचास हजार, मान लो दस साल पहले का पचास हजार, आज का एक लाख रुपए से भी ऊपर है, ठीक है। तो बेसिकली अगर मान लो तुम किसी को पांच साल पहले दस हजार रुपए दिए हो, वो तुमको पांच साल बाद दस हजार रुपए ही दे रहा है, तो इसका वैल्यू दस हजार है, दस हजार से ज्यादा है ना दस हजार से कम है। The answer is इसका वैल्यू दस हजार से कम है, because value of money decreases over time. So you need something extra to compensate for the loss in value of money, that is called interest. तो इंटरेस्ट क्यों पे करेंगे लिखना, why do we pay interest. Time value of money में पहला चीज लिखना, why do we pay interest, why do we pay interest. पहला लिखना रिस्क फैक्टर, रिस्क फैक्टर सबसे पहले लिखना रिस्क फैक्टर।
सबसे पहले लिखना रिस्क फैक्टर, फिर लिखना अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, रिस्क फैक्टर, फिर लिखना अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, फिर लिखना value of money decreases over time, फिर लिखना value of money decreases over time, value of money decreases over time, ठीक है। उसके नीचे नोट में लिखना, ये तीन जब लिख दोगे तो नोट में लिखना you need something extra, you need something extra, you need something extra in order to compensate, you need something extra in order to compensate for the loss in value of money. You need something extra in order to compensate for the loss in value of money. Full stop. This is called interest. That extra is called interest. That extra is called interest. ठीक है, यहां तक किसी को ऑल गुड, यहां तक ऑल गुड, ठीक है, ओके। तो बेसिकली इस चीज को एक बार फिर से समझते हैं बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैंने आपको लिखवा दिया कि रिस्क फैक्टर है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है and value of money decreases over time, ठीक है। And by value what do we mean? We mean the purchasing power. भाई दस साल पहले जो मैं सामान खरीद पाता था पचास हजार से, आज तो अगर पचास हजार रुपए ही होगा तो ऑब्वियस बात है ना कम सामान खरीद पाऊंगा, ठीक है। तो you need something extra in order to compensate for the loss in value of money, ठीक है, ओके। उसके बाद में next put the heading simple interest. Simple interest. Sir, can I take my money back because I know simple interest and compound interest? No, आगे आगे डिफिकल्ट चीज भी आएगा, ठीक है। So the next topic is simple interest. इसको हम लोग बोलते हैं commercial, commercial rate of interest, commercial rate of interest. तो सिंपल इंटरेस्ट को हम लोग क्या बोलते हैं? कमर्शियल रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बोलते हैं। अगर एग्जाम में बोलेगा simple rate of interest is इतना या फिर कमर्शियल रेट ऑफ इंटरेस्ट, तो तुम लोग समझ जाना कि सिंपल वाला चीज लगाना है। सिंपल का मतलब क्या होता है? खाली प्रिंसिपल पे ब्याज चढ़ेगा, ब्याज पे ब्याज नहीं चढ़ेगा, ठीक है। ध्यान देना इधर मेरी तरफ, मेरे तरफ देखो, सब लोग मेरी तरफ देखो, सब लोग मेरी तरफ देखो।
पूरा जो CM1 का जो करिकुलम है ना, उसमें हम लोग सिर्फ दो चीज पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला, कोई भी पैसा जो आज जो टाइम जीरो पे है उसको फ्यूचर में कैसे लेके जाएं, दिस इज कंपाउंडिंग। कोई भी पैसा जो आज खड़ा है, आज मतलब प्रेजेंट वैल्यू, कोई भी पैसा जो आज खड़ा है, ठीक है, तो अपने एकदम आ, देसी बात करेंगे, ठीक है, तो कोई भी पैसा आज जो खड़ा है टाइम जीरो पे या फिर हो सकता है टाइम फाइव पे, उसको फ्यूचर में कैसे लेके जाएं। सर टाइम फाइव पे खड़ा है मतलब फाइव पे जो पैसा है उसको टेन पे लेके जाना, फिफ्टीन पे लेके जाना, ट्वेंटी पे लेके जाना, मतलब कंपाउंडिंग, पैसे को आगे लेके जाना, दैट इज कंपाउंडिंग, ठीक है। तो वो हो सकता है सिंपल रेट से हो या फिर वो कंपाउंड रेट से हो, ठीक है, मैंने बेसिकली पैसे को आगे लेके जाना, ये पहला चीज हुआ। पूरा CM1 का एसेंस यही है। और दूसरा है, जो पैसा फ्यूचर में खड़ा है, जो पैसा फ्यूचर में खड़ा है उसको टान के प्रेजेंट में कैसे लेके आए, दिस इज डिस्काउंटिंग। जो पैसा आज खड़ा है उसको फ्यूचर में कैसे लेके जाएं, दिस इज कंपाउंडिंग। और जो पैसा फ्यूचर में खड़ा है उसको टान के प्रेजेंट में कैसे लेके आए, this is your discounting. So compounding आगे लेके जाना, डिस्काउंटिंग मतलब टानना, पैसे को टानने का मतलब क्या होता है, डिस्काउंटिंग, ठीक है। तो यही दोनों चीज हम लोग पूरे CM1 में सीखेंगे, ठीक है। तो we are starting with simple interest. Simple interest का मतलब क्या होता है, सिर्फ प्रिंसिपल पे इंटरेस्ट लगेगा, इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट नहीं लगेगा। अगर इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लगेगा तो वो क्या हो जाएगा, कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है। एक कैलकुलेटर का नाम लिखवा देता हूं, लिख लेना, F X eighty two E S plus. ये वाला कैलकुलेटर सब लोग के हाथ में आ जाना चाहिए। आज कोई भी कैलकुलेटर चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये वाला कैलकुलेटर सबके हाथ में आ जाना चाहिए, ठीक है। F X eighty two E S plus, okay. So simple interest, for example मान लो सौ रुपया लगाया चार परसेंट सिंपल इंटरेस्ट में, तो इसका ब्रांचेस कैसे निकलेगा देखो, यहां पर एक साल के बाद में हंड्रेड और चार रुपया, फिर सेकेंड ईयर में क्या होगा हंड्रेड और चार रुपए। इस चार से कोई ब्रांचेस नहीं निकलेंगे क्योंकि सिर्फ प्रिंसिपल पे ब्याज मिलेगा, ब्याज पे ब्याज नहीं मिलेगा। तो पहले साल के एंड पे क्या हो जाएगा एक सौ चार, दूसरे साल के एंड पे क्या हो जाएगा एक सौ आठ। तो मैं क्या मैं बोल सकता हूं कि सिंपल इंटरेस्ट में हर साल का इंटरेस्ट अमाउंट सेम रहेगा, क्योंकि ब्याज पे तो ब्याज लगता नहीं है। तो सिंपल इंटरेस्ट में हर साल का ब्याज का जो अमाउंट है वो सेम रहेगा, दैट इज फोर रुपीज, ठीक है। तो देखो आपने पहले क्या फॉर्मूला पढ़ रखा है सिंपल इंटरेस्ट का, simple interest is equal to PRT by hundred, PRT by hundred, principal into rate into time by hundred, principal into rate into time by hundred, ठीक है। उसके बाद में देखो ये तो सिंपल इंटरेस्ट हो गया, एक होता है अमाउंट, अमाउंट मतलब जो पैसा मेरे को फ्यूचर में मिलेगा। अरे भाई आज सौ रुपया लगाए हैं, चार रुपया ब्याज का मिलके ना एक साल बाद एक सौ चार मिलेगा। तो अमाउंट मतलब क्या होता है? Principal plus simple interest. Amount मतलब क्या? वो पैसा जो मेरे को फ्यूचर में मिलेगा। तो अमाउंट के जगह में हम लोग लिख सकते हैं अक्यूमुलेटेड वैल्यू। अमाउंट के जगह में हम लोग क्या लिख सकते हैं? अक्यूमुलेटेड वैल्यू, ठीक है। अब यहां पर प्रिंसिपल, वो पैसा जो मैंने आज जमा किया है, प्रिंसिपल मतलब क्या? वो पैसा जो मैंने आज जमा किया है, तो इसको हम लोग प्रेजेंट वैल्यू बोल सकते हैं, ठीक है, ध्यान देना। तो principal plus P R T by hundred, P R T by hundred, तो पी कॉमन आ जाएगा, पी कॉमन आ जाएगा, one plus R T by hundred, ठीक है। तो प्रिंसिपल के जगह में क्या लिख सकते हैं? प्रेजेंट वैल्यू, ठीक है। आर मतलब क्या होता है? Expressed in percentage. आर मतलब क्या होता है? Expressed in percentage. और वही अगर हम लोग इसको आई लिखेंगे, मतलब एक्सप्रेस्ड इन डेसिमल्स, डेसिमल्स मतलब फॉर एग्जांपल छह परसेंट है तो आर क्या हो जाएगा तुम्हारा छह, छह परसेंट है तो मतलब तुम्हारा आर क्या हो जाएगा छह, ठीक है। और एक बात समझना, अगर मान लो आई में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा पॉइंट जीरो सिक्स, आई में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा पॉइंट जीरो सिक्स, ठीक है। आर मान लो अगर परसेंटेज में है और आई तुम्हारा डेसिमल्स में है, ठीक है, तो आर मान लो अगर छह परसेंट है तो आर क्या हो जाएगा सिक्स और आई हो जाएगा तुम्हारा पॉइंट जीरो सिक्स। तो प्रिंसिपल के जगह में क्या लिख सकते हैं? प्रेजेंट वैल्यू। तो वन plus R by hundred जो है, आर बाय हंड्रेड जो है उसके जगह में मैं लिखूंगा आई, एंड टी को क्या लिख सकते हैं? नंबर ऑफ ईयर्स, तो एन, ठीक है। टी को लिख सकते हैं नंबर ऑफ ईयर्स जो कि होगा एन। तो मेरा फॉर्मूला क्या बन रहा है देखो, मेरा फॉर्मूला क्या बन रहा है वो देखो, AV is equal to PV one plus N I, AV is equal to PV one plus N I. AV मतलब वो पैसा जो अक्यूमुलेट होगा, अक्यूमुलेट होके मेरे को मिलेगा। पीवी मतलब वो पैसा जो मैंने आज जमा किया है। एन मतलब क्या? Time period which is number of years, ठीक है, आगे जाके इसको नंबर ऑफ पीरियड्स भी बोलेंगे। एंड आई मतलब क्या? Rate of interest expressed in decimals, rate of interest expressed in decimals. जैसे मान लो आर था ना, तो आर परसेंटेज में था, अगर मान लो एट परसेंट होता है तो आर क्या हो जाएगा एट, और आई क्या हो जाएगा R by hundred which is point zero eight, ठीक है। तो यहां तक आप लोग कॉपी कर लीजिए, देख लो इसको, यहां से स्टार्ट करो।
मैंने थोड़ा सा मेरा चेहरा आ रहा होगा, ठीक है, राइट, बट मैं धीरे धीरे करके स्क्रॉल कर रहा हूँ, तुम लोग आराम से पूरा लिख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। यहां तक किसी को कोई भी डाउट है तो please you can write in chat box. ठीक है, ये वाला सबको क्लियर है, यस और नो? कुछ तो बोलो हाँ ना।
ओके, तो हम लोग का क्या आया है, AV is equal to PV। अब इस फॉर्मूला को समझते हैं। तो AV is equal to, uh, PV 1 plus NI मतलब प्रेजेंट वैल्यू को अक्यूमुलेट कर रहे हैं, ठीक है, तब जाके मेरा अक्यूमुलेटेड वैल्यू आ रहा है, ठीक है। Okay, now next put the heading compound interest, इसके बगल में लिख देना effective rate of interest. Compound interest के बगल में लिख देना इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। तो इसका अगर हम लोग ट्री डायग्राम बनाएंगे तो कैसा बनेगा देखो, at the rate 4% compound interest. अब इसमें ब्याज पे भी ब्याज मिलेगा, तो पहला साल में कितना आ रहा है, 104 आ रहा है, और दूसरे साल में कितना आ रहा है बताना, टोटल बताओ कितना आ रहा है। जैसे यहां पर क्या हो रहा था देखो, ठीक है, यहां पर 108 हो रहा था, यहां पर कितना आ रहा है कमेंट बॉक्स में बताइए, 108.16, वेरी गुड, तो 108.16, वेरी गुड, ठीक है। तो मतलब ब्याज पे भी ब्याज लग रहा है। तो कंपाउंड इंटरेस्ट का हमने जो फॉर्मूला पढ़ा था वो क्या था देखो, amount is equal to principal 1 plus, बताओ amount is equal to principal क्या पढ़े थे, 1 plus R by 100 whole to the power T, ठीक है। तो क्या हो जाएगा देखो, अमाउंट के बदले क्या लिख सकते हैं, अक्यूमुलेटेड वैल्यू, प्रिंसिपल के बदले प्रेजेंट वैल्यू, 1 प्लस आर बाई 100 के जगह में लिख सकते हैं आई, मैंने बताया और टी के जगह में लिख सकते हैं एन। तो अब ये मेरा नया वाला क्या बन गया देखो, AV is equal to PV 1 plus I whole to the power N. AV is equal to PV 1 plus I whole to the power N. इसको देख लीजिए और बोलिए, एन जब नीचे है तो वो सिंपल हो गया, एन जब पावर में चला गया तो वो कंपाउंड हो गया। इसको आराम से देख लो, ठीक है। अब आप लोग के लिए क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन लिखिएगा, calculate the accumulated value of 1000 invested at time 0 for 10 years at number 1 8% simple interest, number 2 7% compound interest. तो इन दोनों का आंसर बताएंगे आप लोग मेरे को। Take your time and tell me the answer.
कितना आ रहा है? 1800 एंड दूसरा वाला कितना आ रहा है? 1967.15। Very good.
1917.15। सर कितना डेसिमल प्लेसेस तक मेरे को कैलकुलेशन करना है? 5 टू 6 डेसिमल प्लेसेस, ठीक है, ओके। तो अब एक चीज समझना, नेक्स्ट पुट द हेडिंग 1967 है क्या, चेक कर लेता हूं, हाँ 1967, ठीक है, sorry. Now next put the heading accumulation factor. Okay, I will just check, एक अगर किसी का कैल्सी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है then no problem. Accumulation factor, please put the heading accumulation factor which is AF. Accumulation factor का मतलब क्या होता है हिंदी में बोले तो, मेरा पैसा कितना गुना हो गया, मेरा पैसा कितना गुना हो गया का मतलब क्या है, how many times has my fund grown. For example, अगर मैंने आज 100 इन्वेस्ट किया, 8 साल के बाद में मेरे को 250 मिलता है, तो मेरा पैसा कितना गुना हो गया, 2.5 गुना हो गया, तो 2.5। सो ये है मेरा प्रेजेंट वैल्यू, ये है मेरा अक्यूमुलेटेड वैल्यू और ये है मेरा अक्यूमुलेशन फैक्टर, ठीक है। मतलब एक और क्या मतलब निकल के आता है, पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके मेरा एवी आएगा, ठीक है। तो अक्यूमुलेशन फैक्टर का मतलब क्या होता है, मेरा पैसा कितना गुना हो गया, how many times my fund has grown, और पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके मेरा अक्यूमुलेटेड वैल्यू आएगा, ठीक है। मतलब मेरा पैसा कितना गुना हो गया, ठीक है। पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके मेरा अक्यूमुलेटेड वैल्यू आएगा, उसका नाम है एएफ, अक्यूमुलेशन फैक्टर, ठीक है। अब इसका एक नोटेशन है, नोटेशन क्या है ध्यान देना, ए जीरो टू एन, इसका मतलब क्या, accumulation factor from time 0 to time N. अगर मान लो ये आता है आपके एग्जाम में ए थ्री टू सेवन, तो इसका मतलब क्या होगा, accumulation factor from time 3 to time 7। मतलब अगर मैं आपको ये बोलूं ए थ्री टू सेवन इज 1.8, ठीक है, और मेरे को टाइम 7 पे 180 रुपया मिला, तो मैंने टाइम 3 पे कितना लगाया था ये बताओ तो, ये बताओ तो। If A three to seven is one point eight and मेरे को टाइम सेवन पे एक सौ अस्सी रुपया मिला, तो टाइम थ्री पे मैंने कितना लगाया, मतलब मेरे को पीवी निकालना है, तो PV into A three comma seven is equal to AV, ठीक है। तो, तो एवी को डाल दो, AV is one eighty, AV is one eighty, ठीक है, A three to seven is one point eight, तो प्रेजेंट वैल्यू यहां से आ जाएगा बैलेंसिंग फिगर की तरह। तो पीवी कितना आ रहा है, पीवी आ रहा है हंड्रेड, देख लो इसको। तो ए जीरो टू एन का मतलब क्या होता है, देखो देखो ध्यान से, ए जीरो टू एन मतलब accumulation factor from time zero to N, ठीक है। और अक्यूमुलेशन फैक्टर का मतलब क्या होता है, how many times my fund has grown, ठीक है। तो अब आप लोग मेरे को ये बताएंगे कि कंपाउंड इंटरेस्ट के केस में मेरा अक्यूमुलेशन फैक्टर क्या है। हमेशा दिमाग में रखना, अगर कभी भी अक्यूमुलेशन फैक्टर निकालना हो तो पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके मेरा एवी आएगा। यहां पर देख के बताइए कि पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके मेरा एवी आएगा। The answer is, the answer is one plus I whole to the power N. The answer is one plus I whole to the power N, ठीक है। पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके मेरा एवी आएगा। The answer is one plus I whole to the power N, ठीक है। So this is my accumulation factor. Simple interest के केस में बताइए क्या आएगा, पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके मेरा एवी आएगा। The answer is, the answer is one plus N I. The answer is one plus N I, ठीक है। तो पीवी को किससे मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके मेरा एवी आएगा। The answer is one plus N I. देख लो इसको आराम से, ठीक है। तो आज हम लोग यहीं तक पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्लास का इंफॉर्मेशन आपके ग्रुप में आ जाएगा, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली संडे को मैं क्लास रखूंगा एक सुबह को। तो आज के लिए हम लोग इतना ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्लास के लिए आप लोग ये वाला टॉपिक को पूरा अच्छा तरीके से रिवाइज करके आना एंड, uh, फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। Thank you all of you.